हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम बात करेंगे प्लस वन क्लास का जो एनिमल किंगडम है वो चैप्टर हम डिस्कस कर रहे थे। आज हम डिस्कस करेंगे Phylum Echinodermata. काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्टेट बोर्ड और नीट के पॉइंट व्यू से। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि इकाइनोडर्मेटा का मतलब क्या होता है। जो इकाइनोडर्मेटा है वो दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। इकाइनोज मतलब स्पाइनी और डर्मा मतलब स्किन। ये तो आपको पता ही है, डर्मिस या डर्मा का मतलब होता है स्किन। मान लेते हैं कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है और ये उसकी बॉडी है, ठीक है, तो उस पर छोटे छोटे से इस टाइप से हेयर लाइक क्या होते हैं, स्पाइन होते हैं। जैसा इसका बेस्ट एग्जांपल है स्टार फिश है या सी अर्चिन है, ठीक है, तो उसकी बॉडी पे क्या होते हैं, छोटे छोटे स्पाइन होते हैं। तो इकाइनोडर्मेटा का मतलब होता है स्पाइनी स्किन वाला organism. The term Echinodermata was studied by Jacob Klein, K L E I N, Klein, ठीक है बेटा। जर्नल करैक्टर हम पढ़ लेते हैं कि इसकी क्या खास फीचर्स है इस ऑर्गेनिज्म के। तो इसमें हम देख सकते हैं, अ, ध्यान से देखिए, character, these are the marine, जो ये ऑर्गेनिज्म होता है, these are the marine free living, solitary, free swimming और फिक्स्ड, ठीक है। These are the marine, ये नमकीन पानी में फ्री लिविंग मतलब ये फ्रीली मूव करते रहते हैं, सोलेटरी दूसरों से आइसोलेट होकर के भी रहते हैं, फ्री स्विमिंग और फिक्स्ड टाइप के भी हैं। Body ball shape, star shape, globe like और फ्लावर पॉट लाइक। जो इनकी बॉडी का डिज़ाइन है या जो बॉडी का शेप है वो आपको बोल, बोल एक कटोरा होता है, गहरा कोई बर्तन होता है, उस टाइप की इसकी स्ट्रक्चर है। आ, स्टार शेप्ड, ग्लोब लाइक और फ्लावर पॉट लाइक इनकी स्ट्रक्चर होती है। यहाँ पे आप डायग्राम देख सकते हैं, ये सी अर्चिन का डायग्राम है और ये स्टार फिश का डायग्राम है। स्टार फिश पे भी आप देख सकते हैं छोटे छोटे से स्पाइन है, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि इकाइनोडर्मेटा में इकाइनोज मतलब स्पाइनी और डर्मा मतलब स्किन। आगे हम इसके फीचर्स देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Body has oral and aboral surface. Oral and aboral का क्या मतलब है, जो इस ऑर्गेनिज्म का माउथ है वो लोअर साइड में होता है, मतलब वेंट्रल। जैसे ये पेन आप देख रहे हैं, इस पेन का जो नीचे का सरफेस होता है उसको हम लोअर सरफेस बोलेंगे, ये इसका अपर सरफेस है। तो बेटा जो इसका माउथ होता है ना वो तो नीचे की तरफ होता है, ठीक है, और जो इसकी एनस होती है वो ऊपर की तरफ होती है, इसलिए इसको बोला गया है कि body has oral and aboral surface, मतलब माउथ नीचे की तरफ है और जो एनस है वो डोर्सल साइड मतलब अपर साइड में है। Larva is bilaterally symmetrical but the adult are pentamerous radially symmetrical. जो लार्वा होता है बेसिकली इस ऑर्गेनिज्म का, उसमें तो देखी जाती है बाइलेटरल सिमेट्री, लेकिन जब अडल्ट फॉर्म में आ जाता है तो उसमें कौन सी सिमेट्री देखी जाएगी, रेडियल सिमेट्री, और वो भी पेंटामेरस टाइप में, ठीक है। इकाइनोडर्म आर अनसेफलाइज्ड, मतलब इसमें जो इसका हेड रीजन होता है वो बेसिकली एब्सेंट होता है। तो इकाइनोडर्म्स के मेंबर जो होते हैं वो एनसेफलाइज्ड होते हैं। सिलोम इज वेल डेवलप्ड। और उसके बाद दे रखा है इसमें water vascular system is characteristic features of this phylum. The water enter into it through the, uh, madreporites. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। जैसे इस डायग्राम को आप ध्यान से देखिए तो इस डायग्राम में यहाँ पे ये मैड्रोपोराइट्स एक साइट है जहाँ से वाटर एंटर करेगा। जो पानी है ना वो यहाँ से एंटर करता है मैड्रोपोराइट से। तो लिखा गया है कि वाटर वेस्कुलर सिस्टम इसका मेन करैक्टरिस्टिक फीचर्स है दिस फाइलम का, और पानी जो है वो एंटर करता है मैड्रोपोराइट से। वो वाटर वेस्कुलर सिस्टम इसमें बहुत अच्छे से प्रेजेंट होता है। आप इसको देख सकते हैं कि जो पानी एंटर करने का फ्लो है या चार्ट है वो किस तरह से है, या इसमें पानी कैसे एंटर करता है। सबसे पहले वाटर एंटर करता है मैड्रोपोराइट से, जो मैंने यहाँ पे ये दिखाई दे रखा है, ये कलर करके बता रहा हूँ आपको, ये, ये मैड्रोपोराइट्स है। और जो ये ट्यूब सी है, जैसे कि ये इस टाइप की जो ये ट्यूब सी है, जो ये इसकी ट्यूब सी होती है, उसको हम बोलते हैं स्टोन कैनाल। तो ये इसकी क्या है, ये इसकी स्टोन कैनाल है और ये मैड्रोपोराइट्स है। उसके बाद जाकर ये इस तरह से खुल जाती है किसके अंदर, रिंग कैनाल के अंदर, ठीक है। और रिंग कैनाल जैसा कि डायग्राम में आप देख सकते हैं, ये रिंग कैनाल है, ये वाली ये रिंग कैनाल है। उसके बाद रेडियल कैनाल ये फिर यहाँ पे गई और इस तरीके से ये कैनाल है, इसको हम क्या बोलेंगे, या इधर गई, इसको हम बोलेंगे रेडियल कैनाल। फिर लेटरल कैनाल आ जाती हैं, ये साइड में चलेगी इस तरह से, ये आपकी क्या रहेगी, लेटरल कैनाल। और फिर ये आ जाती है आपकी ट्यूब फिट, ये इस टाइप से, इस तरह से ये वाली। तो ध्यान से देखिए, मैड्रोपोराइट्स में सबसे पहले वाटर जाएगा, फिर स्टोन कैनाल में जाएगा, जो मैड्रोपोराइट से एक पाइप सी आती है इसको बोलते हैं स्टोन कैनाल। उसके बाद सर्कल में चला जाएगा जिसको रिंग कैनाल बोलते हैं। फिर रेडियल मतलब कि इधर भी इधर भी और ये चारों तरफ, इसको बोलेंगे रेडियल कैनाल। फिर लेटरल कैनाल, इसी इसमें से लेटरल कैनाल हो जाएंगी और फिर चला जाएगा एट लास्ट ट्यूब फिट में। Tube feet help in locomotion, जो ट्यूब फिट होती है वो बेसिकली इसके लोकोमोशन में, रेस्पिरेशन में, सेंस में और कैचिंग the prey, ठीक है, प्रे वगैरह को भी पकड़ने में जो इसकी ट्यूब फिट है वो मदद करती है। Presence of exoskeleton made up of the spines and ossicles, जो इसका स्केल्टन सिस्टम है वो स्पाइंस का या ओसिल्स वगैरह का बना हुआ होता है, ठीक है।
उसके बाद अगर हम इसके फीचर्स देखें, जर्नल करैक्टर को लेकर के हम डिस्कस कर रहे थे, तो यहाँ आप देख सकते हैं एक complete digestive system with a straight और coiled alimentary canal, absence of blood vascular और excretory system, respiration is by bruchae और ट्यूब फिट और गिल्स। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Echinodermata के जो मेंबर हैं उनके अंदर जो रेस्पिरेशन है वो ब्रूसे, जैसे मैंने ये बताया कि जैसे ये स्टारफिश की अगर हम बात करें, एक पार्ट है स्टारफिश का, तो इस पे जो ये वाला ऑर्गन होता है यहाँ से, ठीक है, तो उसको हम ब्रूसे बोलते हैं, या फिर जो ट्यूब फिट, इसको हम ट्यूब फिट बोलते हैं ये, ठीक है। गिल्स वगैरह, ट्यूब फिट और ब्रूसे, इनसे ये क्या करता है, ऑर्गेनिज्म रेस्पिरेशन करता है, ठीक है। और nervous system is simple primitive type, इसमें जो नर्वस सिस्टम होता है वो सिंपल होता है, प्रिमिटिव टाइप का होता है, ब्रेन बेसिकली क्या होता है इसमें एब्सेंट होता है। Unisexual external fertilization development indirect, ये लिखा गया कि ये ऑर्गेनिज्म यूनिसेक्सुअल टाइप के होते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है, डेवलपमेंट किस क्या है इसमें इनडायरेक्ट। इसमें कुछ लार्वा फॉर्म आती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना आप लोग। एनसीईआरटी बेस्ड जो टॉपिक है मैं वो आपको डिस्कस करके बता रहा हूँ, तो एनसीईआरटी को आप बेसिकली ज़रूर स्टडी करें। कोई भी स्टेट बोर्ड है या फिर आप नीट वगैरह की अगर तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है आप एनसीईआरटी की स्टडी करें। यहाँ पे इसकी कुछ लार्वा फॉर्म बताई गई है, बाईपिनेरिया, ठीक है, बिपिनेरिया, स्टारफिश के लार्वा के विकास का पहला चरण कहलाता है बिपिनेरिया। एक होता है यूरिकुलेरिया, एक होता है पल्यूटस, एक छोटे लार्वा को प्लूटस बोलते हैं। लिखा गया कि exhibit autotomy breaking their part to confuse enemy. इस ऑर्गेनिज्म के अंदर आ, क्या होता है, ऑटोटोमी एक टाइप्स या एक तरीके का एक इसका बेसिक करैक्टर होता है जिसमें ये अपने ऑर्गन को किसी भी पार्ट को आ, उसको ब्रेक कर देता है ताकि इसका जो एनिमी है, इसका जो दुश्मन है वो क्या हो जाए, वो कंफ्यूज हो जाए, ठीक है। अपने बॉडी के पार्ट को ये ब्रेक कर देता है दूसरे एनिमी को कंफ्यूज करने के लिए। रीजनरेशन करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है इस ऑर्गेनिज्म के अंदर, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए बताए हैं, इकाइनस, स्टारफिश या कुकुमेरा, ये इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। इतना कर लेना बेटा, thank you.